कि नमश्कार आप सभी का मैं आरे स्वागत करता हूं आप सभी का एस्टो पाट्शाला में जैसा कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि एस्टो पाट्शाला हमारे सब्सक्राइबर्स की वज़े से हमारे दर्शकों की वज़े से बहुत आगे बढ़ रहा है और आप सबके जो टॉपिक्स हैं आपके सुझाव हैं आप सबके कमेंट समकर पहुंच रहे हैं और इसी कड़ी में आज हम एक नया इंटर्व्यू लेकर आए हैं विश्व विख्यात जोतरवित श्री धरमेश महता जी कैसा है सर आपका हार्दे का भी धन्यूंग जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हम अपने इंटर्व्यूस के मात्यम से एक एक ऐसा टॉपिक कवर करते हैं जिसमें आप सबकी रुची हो जिसमें आप सबको पता करना हो आपकी जिग्यासा हो इसलिए आज हम एक और मघचिब में होता है पहले तो उसे पता कैसे करते हैं कि मारक फर्ष क्या है और कैसे देखा जाता है कि तो समझना है कि मारक करेकम has-a-ब इक लिए गर्रिए अगर यही मार देगा तो कुल्ली में अस्टमभाव का क्या फाइदा है तो मारक का मनलब ही होता है मिर्ट्यू तुल्यक तश्ट है जिसे बहुत सारे लोग बिमार होते हैं आईशियू तक चले जाते हैं लोगों को लगता है कि अब नहीं बचेंगे और वो रिकवर होके वापस आते हैं तो उनकी मार के लिए मारक को कैसे पेचानें तो कहते हैं कि कुल्ली का दूसरा भाव और सात्वा भाव ये मारक भूह करें तो मारक है जैसे मैंने अभी कहा कि थोड़े समय के लिए आप अपने आईश्य से विमक हो जाते हैं आइशा का सीदा ही वियायबाव थोड़ा बहुत आइशा का वयाय करता है अब यह तो समझ पर दूसरे भाव को क्यों कहा गया है तो कहते हैं कि ये भी भावा तो आश्टम से आश्टम, आठवे से आठवा होता है तीसरा वाव, उसका व्याइशता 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 मालिक होगा, वो मारक बनेगा, सिर्व इसमें एक ही आपको ऑप्षिन दिया है, एक ही छूट दिया है, रियायट दिया है, एक्सेप्शन दिया है, वो है, तो वो सूत्र लिखा है, द्वी मारकम ना मारकम, इसका मनब होता है कि अजर दोनों मारक कोई एक गरह बनता है, तो मारक नहीं। जैसे आप मेश लगने का लेलो तो दूसरे भाव का मालिक शुक्र है, सब्सक्राइब का मालिक शुक्र है, तो यह दोनों एक ही होने पर यह मारक नहीं होगे। मंगल मारक नहीं बनेगा, बाकी सारे लगनों में मारक होंगे। अब क्या होता है कि जैसे ग्रह शुब और अशुब होते हैं, इस तरह से मारक भी प्रबल मारक और निम्न मारक कहा जाता है। अब एक एक जामपल लेएं जैसे ब्रिशब लगने हैं, तो ब्रिशब लगने मे दूसरे भाव का मालिक बुद होता है और सब्तम भाव का मालिक आपका मंगल होता है तो यहां जो बुद है वो शुब ग्रह है तो यह कम मारत होता है पर सब्तम भाव का मालिक जो मंगल है वो क्रूर ग्रह है पाब ग्रह है तो यह ज़ादा होगा जैसे आप कोई अशूव या राक्षेस को कोई शस्तर दे दो तो वो पूरा ही मारेगा ऐसी रात देगाई तो इस तरह से आप अपनी कुली में जाजिए कि आपके जीतिया भाव और सत्तम भाव के मालिक कौन है अगर मेश और तुला है तो आपको कोई गरह मारत नहीं है और बाकी जो भी लगनों में दूसरे और पात्रे में जो पाप गरह होगा अब देखें हर एक लगनों में ऐसे आए जाने कि एक सुप गरह होगा और एक पाप गरह होगा ऐसे कोई लगना नहीं है जिसमें दोनों ही मारत होगा तो एक प्रमल मारत होगा और एक मिन्न मारत होग क्योंकि जैसे है मारा ग्राण करिके atidopoda क्या बिसके कुझा में वह बहुत अतिमर मेर्फज़ुन है उसकी तशड़ा आती है तो वह एक व्यक्ति के जीवन पे क्या सही प्रभाव देती है जैसे मैंने कहा कि मारक एक समय है जो आई उसे को कुछ समय के लिए रोग देता जैसे कोई कौमा में इसला गया कोई बीमार हुआ अब किसी को कोई बीमारी हुए है अक्षाश्मा दुरगटना हुए है जहां पे डॉक्टर ने बुला दो मेने आप खाट में रहेंगी तो यह मारक को आई जफे आप क brush show कि जितन ही हुआ है जिसे का सत्वे लें मारक के निष्षे तो ऐसाथ बाउड़ निवन दहां इस बैटमार के मार्क, कि जब धुस्टरिक वो पर यह चुछ है. निश्चे तो होई गया कि यह दो ग्रम मारत है, तो जिनके लिए भी यह दिश्चे हो गया है, तो जभी भी किसी भी माहत दरशा में आए, या जिस भाव से यह मारत बुच्रे ब्रमन कर रहे हैं, तो वो भी पाप ग्रय शनी और राहु जेशा ही रितरिट पल रहे हैं. उन भावों से जुड़ा हुआ रिलेशन बहुनाली इसाप लेका विए बुद्धन है रियुछ。 तो आपकी ही बुद्धी ऐसा काम कराईगी, ऐसा निरे लेगी कि इस वजे से आपको कोई न कोई कोई कश्ता आजाएगा. तो इसलिए मारग जिकप प्रबल होते तो ये बैठे-बैठे प्रबल नहीं होते हैं, ये जब उनका समय आता है, दशा और गोचर में जब उनको समय दिया जाता है, तो वो किसी भी की महादशा हो, और जब ये आए, अगर इनकी महादशा ही आए तो तो पुरा समय मों मारग प्रबल देता है, और उसमें अगर कोई महादशा में इनकी महारग देके अंतरश आती है, ये जब उनकारी दे रहे हैं, बताना चाहूँगा कि इतने सारे विवर्स हैं हमारे, जिन्होंने स्पेशली रिक्वेस्ट करी कि हमें सर की ही वीडियो देखनी है, तो कि हम वैसे बहुत हो के इंटिव्यूस लेते हैं, लेकिन क्या है, हर टीचर का एक अपना क्राउड है, तो इसलिए, तो हमें चाहिए था कि बहुत बास टॉपिक है, और इसमें गहन मिशलेशन की ज़रुवत थी, तो इसलिए हमें आप से ही सुना था, एक और बात कहना चाहेंगे जि कि क्या प्रभाव रहते हैं, अगर किसी की मारक ग्रह की दशा चल रही है, तो उसके उपाई क्या है, जी देखें, एक बार डॉक्टर भी डाइगनेज तो कर लेता है, कि आपको ये दर्द है, पिर दवाई भी तो देता है, तो यहां पर उपाई भी देना बहुत ज़रू यहां पर स् suspect कर दो चल चल देना पर शक्रत अग्राव जो पर अईज़िवतार है, तो तो मारेगा यह मारेगा, तो इसको प्रभल ले करना है, वो वैसा ही आपको वेश्यें करें कर ड्म पर शक्रत होचें, इसको ब् fronts पर ने है, उटम हैं तो चीजह पर जदना है, वो ने आप उप्वास करेंगे तो क्या होगा आप बुखे रहेंगे इसे दूसरों को क्या फायद होगा ठीक है आईवेट के इसाब से शरी के लिए बहुत ज़रूगी है और उप्वास अपने लिए करें पर जब दान पुन्य करते हैं तो आपको भी आपके करव में पल मिलता है औ पाने वाला भी चुक होता है संतुस होता है आज शर्वात बिए तो उन चीजों उन ग्रह से चुड़ी है जैसे मैं सूरह ही लेए हूँ अगर किसी की कुम लगना है तो सात्वे का मालिक है सर्क लगना है तो दूसरे का मालिक है ठीक है ऐसके आगे कोई गी मुंत्र करें वही कहते ही या दर्ण ही कहते तो ऑसको अच्छी आप प्रेज्ड आप उसको अच्छा बोल रहें तो या मंत्र करें या दान करें रत्न धारण करने की बिल्कुल है। रत्न के वीडियो में भी हम कहते हैं या उसके लेक्षर में भी कहते हैं कि कभी भी मारक और बादक भ्रेक का रत्न धारण नहीं करना चाहिए। तो वह सूट ही भी होगा। उसका काम है आपके शरीश को पष्ट देजा तो वह कैसे आपको फायदा देगा। तो उन ग्रहों से जुड़ी जो चीजे होती है उसका डान करती है। और उन चीजों का मंतर कुछ जब करते रहे, मांसिक जब करे या बाट की जब करे बस ये दो ही चीजे हैं जो आपको उस समय से बहार निटा लेगी। ये उसका सबसे स्रेश्ट आपके लिए समय होता है कि दान करे और यताज़की दान करे और उसका जब करते है। धन्यवाद गुरू जी इसका मतलब कि जो भी घ्रह आपका मारक है उससे संबंदित वस्तू या उससे संबंदित अनाज जिसे आ आपको उसकी अतर कम कर लिए तो उस चीजों को आपके शरी से दूर डूर डालना है। तो जितना आप दूर करेंगे उतना आपको शंति लिए। धन्यवाद गुरू जी आपका बहुमूल ये व्यक्तिकत समय देने के लिए क्योंकि हम ये जानते हैं कि आप बहुत विजी सब्सक्राइब करें और शेयर करें जाने जानकाईयों के लिए हमारे कोर्स के लिए आप सभी का अधार और धन्यवाद धन्यवाद गुरू जी अध्याद